Hello students, this is Pravesh Nen and welcome to my channel Live to Learn. Today we will discuss the solutions of chapter Changing Times, EVS class 4th. लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें. और बाकी की जो EVS की वीडियो हैं, उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बोक्स में दिया है, जहां से आप उनको देख सकते हैं. So our first question is, true or false? True or false बताना है आपको. चेतनदास, mother, used to coat the floor with the mixture of cow dung and mud to keep the insects away. Yes, it is true. जो चेतनदास की मदर थी, वो फर्ष को गाएं के गोबर और मिट्टी से उसकी लिपाई करती थी, पुताई करती थी. ताकि insects, कीडे मकोडे घर के अंदर न आ सकी. Use of cement made the houses weaker. क्या cement का यूज़ करने से घर कमजोर बनते हैं? No, उससे तो strong बनते हैं. So it is false. In olden days, kitchens used to have mud chulas. पुराने टाइम में, सभी के गरों में, मिट्टी के चूले होते थे. जो कि बिलकुल सही है, क्योंकि पहले हम जो खाना पकाते थे, रोटी पकाते थे, वो मिट्टी के चूलों पे ही पकाते थे. Fourth, a person who walks with wood is called a mason. No, it is false. क्योंकि जो wood के साथ काम करता है, जो लकड़ी का काम करता है, उसे बड़ा ही कहते हैं. Sohana village is in Haryana. Yes, it is right. जो Sohana गाओं है, Sohana village, वो हरियाना में है. So it is true. Next question is, Now look at the picture and fill in the table. Picture में आपको बहुत से लोग काम करते वे दिखाई दे रहे हैं. आपको ये बताना है कि वो क्या काम कर रहे हैं, कौन से टूल्स का यूज कर रहे हैं, और जो वो काम कर रहे हैं, उस काम के कारण उन्हें क्या कहा चाता है? Like mixing of sand and cement, जो मिट्टी को, रेती को मिला रहा है सिमेंट के साथ, उसे क्या कहते हैं, मैसन कहते हैं, और कौन से टूल यूज कर रहा है हो? ट्रावल और हैमर, कैरिंग ब्रिक्स and other materials, जो ब्रिक्स को और बाकी सामान को लेके जा रहा है, उपर लेके जा रहा चछत पे, उसे क्या कहते हैं, उसे लेबरर कहते हैं, और किस टूल का यूज कर रहा है वो? आयरन, पैंस का यूज कर रहा है, फिटिंग, इलेक्ट्रिकल वायर्स and पॉइंट्स, जो बिजली के वायर की फिटिंग कर रहा है, उसे इलेक्ट्रिशन कहते हैं, और वो कौन-कौन से टूल्स का यूज कर रहा है, ड्रिल मशीन, वायर्स, स्कूरू ड्राइवर, उनको पिक्चर में दिखाए दे रहे हैं, तो हमने इस पिक्चर में जो व्यक्ति काम कर रहे हैं, उनके बारे में लिखा है, टेबल में, थर्ड, चेतन दास बताता है कि जो लोग बस्ती से आते हैं, वो टोइलेट की सफाई करते हैं, और जो उनको यूज करते हैं, वो उन को सफाई नहीं करते ऐसा क्यों क्योंकि पहले के टाइम में ये मानते थे कि जो टोइलेट का साफ करना होता है वो गंदा काम मानते हैं डर्टी जोग इसलिए जो बस्ती के लोग थे वो टोइलेट को क्लीन करने आते और जो waste होता था toilet का उसे अपने साथ लेके जाते थे The people who used the toilets did not clean them as they thought that it was a dirty job Therefore, people from Basti cleaned the toilets and took away the waste Next question is Why did Chetan Das mother caught floor with the mixture of cow dung and mud? Chetan Das की mother जो floor है उसको mixture of cow dung and mud गाएं के गोबर और मिट्टी के जो mixture है उससे क्यों पोती थी? क्यों पताई करती थी उसकी ताकि जो insects हैं वो घर के अंदर ना आ सकी Next question is From what material Chetan Das, Bawa and Amma made their house जब Chetan Das के Bawa और Amma पाकिस्तान से आये थे तो उन्होंने अपने लिए घर किन किन चीजों से बनाया था? भई उनके पास घर नहीं था तो उन्होंने जिन जिन चीजों से घर बनाया वो हम लिखेंगे इसमें पहला soil मिट्टी से, husk भूसे से, cow डंग गाएं के गोबर से, mud मिट्टी, strips of wood लकडी के उन्होंने strips काटी उसका यूज किया चट के लिए branches of neem and kicker trees और इनकी ब्रांच उन्होंने चट पे रखने के लिए यूज की old gunny bags इसे भी छट पे रखने के लिए उन्होंने यूज किया जो पुराने bags थे तो इन सब चीजों का यूज करके उन्होंने अपने लिए घर बनाया जब उनके पस घर नहीं था जब वो पाकिस्तान से आये थे next question is a lot of mud was used when चेतनदास parents house was made why बहुत सारी मिट्टे का यूज किया था चेतनदास के parents ने अपने घर को बनाने के लिए ऐसा क्यों जो चेतनदास का घर था वो कच्चा घर था इसलिए दिवारों के लिए floor के लिए roof के लिए घर में बहुत सारी मिट्टे का यूज किया गया और वो क्यों किया ताकि वो घर में रहते वे heat और cold गर्मी और सर्दी दोनों से बच सके ताकि उन्हें घर के अंदर रहते वे गर्मी और सर्दी से उनकी सुरक्षा हो सके गर्मी में गर्मी से सर्दी में सर्दी से इसलिए उन्होंने धेर सारी मढ मिट्टी का यूज किया था next question is what materials did Chetan Das used for making roof and walls of new room Chetan Das ने जो घर बनाया अपने लिए नया कमरा उसकी दिवारों और छत के लिए कौन से material का यूज किया Chetan Das used iron and cement for making roof and unbaked bricks for making walls of new room Iron or cement का यूज चत के लिए और बिना पकी हुई इंटो का यूज दिवारों को बनाने के लिए किया तो चत के लिए लोहे का, सिमेंट का और दिवारों के लिए बिना पकी हुई इंटो का question is what type of kitchen did he built और उसने kitchen की स्तरह का बनाया he built a small kitchen in courtyard with mud chula and place to keep vessels courtyard में उन्होंने एक छोटा सा kitchen बनाया जिसमें मिट्टी का चूला था और बरतनों को रखने के लिए जगे थी shelves बनाया उन्होंने छोटे छोटे ताकि उनमें बरतन रखे जा सके next question is did Chetan Das make a toilet in the house if yes how was it made क्या Chetan Das ने घर में toilet भी बनाया और अगर बनाया तो कैसे बनाया yes Chetan Das made a small toilet with unbaked bricks behind the house Chetan Das ने एक छोटा सा toilet बनाया अपने घर के पीछे और कौन से इटों का यूज़ किया उसने बिना पकी हुई unbaked bricks का यूज़ किया next is what changes were made in Chetan Das house before his elder son's marriage जो उसका बड़ा बेटा था उसकी शादी से पहले Chetan Das ने अपने घर में क्या-क्या प्रिवर्तन किये क्या change किये भाई कौन-कौन से change किये वो हम बताएंगे इसमें Baked bricks were used for making walls unbaked brick के जगाब उन्होंने पकी हुई इटों का यूज़ किया baked bricks का lintel was used for putting roof और चत के लिए उन्होंने लेंटर का यूज़ किया marble chips and cement were used to make fancy floor और फर्ष के लिए उन्होंने marble के टुकडियों का यूज़ किया cement का pipes were put in the toilet to take away waste और toilet में pipe लगाए ताकि waste material को उठाना ना पड़े वो अपने आप बाहर चला जाए kitchen was made bigger and has gas stove और kitchen बड़ा बनाया जिसमें gas का चूला भी था मिट्टी के चूले की जगे next question is over the 60 years different materials were used at different times in Chetan Das house list these in correct order पिछले जो 60 साल थे उनमें जो Chetan Das के घर में परिवर्तन हुए उसमें अलग अलग तरह के materials का यूज़ किया गया सबसे पहले किस material का यूज़ करके घर बनाया उसके बाद कौन से material यूज़ किये इस तरह से total चार बार उन्होंने अपने घर को फिर से बनाया था renovate किया था तो आपको वो चारों में ये लिखना है कि कौन-कौन से material का यूज़ उन्होंने किया सबसे पहले bamboo, mud, ropes, straw का यूज़ किया फिर nut bolt, wood, iron roads, bamboo का यूज़ किया फिर iron roads, cement, wood, sand का यूज़ किया and finally cement, sand, marbles and plastic का यूज़ उन्होंने अपने घर को बनाने में किया activity, show India and Pakistan on the map अब जो चेतन दास था, वो पाकिस्तान से इंडिया आया था तो आपको मेप में इंडिया और पाकिस्तान दोना show करने हैं आपको बताना है इंडिया कहां पे है, अपना देश और पाकिस्तान कहां पे है तो आपको मेप में दिखाई दे रहा है, इंडिया का मेप और उसके जो उपर है पाकिस्तान का मेप है तो आपको ये identify करना है So students, उमीद है आपको सभी questions अच्छे से समझ आ गए होंगे इन questions को अच्छे से learn कीजिए, copy complete कीजिए और अगर आपका कोई chapter अधूरा रहता है, तो description box से उस chapter की वीडियो आप देख सकते हैं और अपने chapter को complete कर सकते हैं So students, thank you